मेरे नन्हे मुन्ने साथियों नमस्कार। आइए आज हम सभी को पढ़ाते हैं पंडित प्रताप नारायण मिश्र का जीवन परिचय। थोड़ा सा है, छोटा सा है, शॉर्ट करके लाए हैं हम, बहुत ज़्यादा लंबा आपको नहीं पढ़ाएंगे कि आप ऊब जाएं, ठीक है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। एक बार अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप, आप प्लेलिस्ट से देखिए। जैसा आपको लिखना है, छोटा सा जितना लिखना है, जितना आपको लिखना है आपके एग्जाम में, बस मैं उतना ही जीवन परिचय लेकर के आया हूँ। छोटा सा है, जल्दी से याद कर लीजिएगा, बहुत जल्दी पढ़ लेते हैं हम। रोज लाइव क्लास सुबह आपके लिए सात बजे लेकर के आते हैं और साढ़े सात बजे कक्षा दस के लिए लेकर के आते हैं, ठीक है। तो सात बजे आप देखिए, अगर आप कक्षा नौ में हैं और कक्षा दस का कोर्स पढ़ रहे हैं तो आप साढ़े सात बजे कक्षा दस की लाइव क्लास देखिए, ठीक है। तो पंडित प्रताप नारायण मिश्र का जीवन परिचय आप देख लीजिए, बहुत ही जल्दी, बहुत ही कम समय में, ठीक है। तो सबसे पहले आप हेडिंग डाल देंगे बहुत अच्छी सी जीवन परिचय, जैसा कि पड़ी हुई है, बहुत अच्छी से जीवन परिचय आप हेडिंग डाल देंगे। और फिर क्या करेंगे, जीवन परिचय हेडिंग डालने के बाद आप लिखना प्रारंभ कर देंगे। पंडित प्रताप नारायण मिश्र का जन्म, पंडित प्रताप नारायण मिश्र का जन्म उन्नाव जिले के बैजे गांव में सन अठारह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? बैजे गांव में सन अठारह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। इनके पिता पंडित संकटा प्रसाद मिश्र एक ज्योतिषी थे। क्या थे? ज्योतिषी थे। कौन? पंडित संकटा प्रसाद मिश्र, जो कि इनके पिता थे। तो इनके पिता कौन थे? पंडित संकटा प्रसाद मिश्र। बात समझ में आई? हाँ, संकटा प्रसाद मिश्र एक ज्योतिषी थे और वे पिता के साथ बचपन से ही कानपुर आ गए। बचपन में भैया कानपुर चले आए थे पंडित प्रताप नारायण मिश्र। अंग्रेजी स्कूलों की अनुशासनपूर्ण पढ़ाई इन्हें रुचिकर नहीं लगी। यानी पहले अंग्रेजी स्कूल चलते थे, अब अठारह सौ छप्पन की बात है और देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ था, तो आप समझ सकते हैं कि क्या दशा रही होगी उस समय। तो इनकी जो अंग्रेजों की जो स्कूल थे वो अब जैसे थे अनुशासनपूर्ण ही थे, है ना, वहाँ कोई और बोल थोड़ी सकता था, वहाँ अंग्रेज बोलते थे, उन्हीं की सुनो, तुम्हारे मुंह नहीं है, तुमको नहीं बोलना था। तो यही बात थी कि पंडित प्रताप नारायण मिश्र जब आ गए थे कहाँ? कानपुर। तो अंग्रेजी स्कूलों की जो इनको पद्धति थी वो अच्छे नहीं लगी, वो पढ़ाई अच्छी नहीं लगी। फलतः इन्होंने क्या किया, घर पर ही आपने आपने मतलब इन्होंने, आपने का मतलब होता है इन्होंने। जब किसी को सम्मान देना होता है तो हम उसको इन्होंने नहीं कहते हैं, आपने कहते हैं। बंगला, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू और फारसी आदि का अध्ययन किया। देखिए उस समय अंग्रेजों के जमाने में अरबी, फारसी, अंग्रेजी बहुत चलती थी, हिंदी का नाम निशान बहुत कम था। लावनी बाजों के संपर्क में आए। लावनी क्या होता है? लावनियां होती हैं, गीत होते हैं, ठीक है, कविताएं होती हैं, लावनिया पद्धति समझ लीजिए। तो लावनिया लोकगीत होते हैं। तो लावनी बाजों के संपर्क में आकर मिश्र जी ने लावनिया, लावणी छंद होता है उसमें लिखना, लिखनी शुरू कर, जैसे दोहा छंद है ऐसे लावनी छंद है, ठीक। और यहीं से इनकी कविता का श्री गणेश हुआ, यानी इनकी कविता यही लावनी छंद लिखने से प्रारंभ हो, हो गई और ये कविताएं लिखने लगे। बाद में जी आजीवन इन्होंने हिंदी की सेवा की। कानपुर के सामाजिक राजनीतिक जीवन से भी इनका गहरा संबंध था। वे यहाँ की अनेक सामाजिक संस्थाओं से संबद्ध थे। इन्होंने कानपुर में एक नाटक सभा की भी स्थापना की थी। ये कान, ये भारतेंदु के व्यक्तित्व में, ये भारतेंदु के व्यक्तित्व से क्या थे? भारतेंदु जी के व्यक्तित्व से क्या थे? अत्यधिक प्रभावित थे। भारतेंदु जी की पर्सनैलिटी से बहुत ही प्रभावित थे तथा इन्हें अपना गुरु और आदर्श मानते थे। इसीलिए अगर आपसे पूछा जाए भारतेंदु युग के जो कवि हैं, जो लेखक हैं वो कौन हैं, एक लिखिए तो आप पंडित प्रताप नारायण मिश्र को लिखिएगा। अपनी हाजिर जवाबी और हास्य प्रियता, हाजिर जवाबी और हास्य प्रियता के कारण वे कानपुर में काफी लोकप्रिय थे। इनकी मृत्यु कानपुर में ही सन अठारह सौ चौरानबे ईस्वी में हुई थी। ठीक है, तो अठारह सौ चौरानबे में मृत्यु हो गई थी और अठारह सौ छप्पन में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, आगे देखते हैं। अब इनकी कृतियां आप हेडिंग डालेंगे और कृतियां मतलब रचनाएं लिख देंगे, बहुत कुछ ज्यादा नहीं लिखना है, आप रचनाएं हेडिंग डालेंगे और रचनाएं लिख देंगे। ठीक है, तो क्या लिखेंगे कि मिश्र जी द्वारा लिखित पुस्तकों की संख्या पचास है, जिनमें प्रेम पुष्पावली, मन की लहर, मानस विनोद, ऊपर नीचे भी लिख सकते हैं आप, ये प्रमुख हैं। काव्य संग्रह में इन्होंने लिखा कलिकौतुक, हठी हम्मीर, गोसंकट, भारत दुर्दशा नाटक है, जुआरी खुआरी प्रहसन लिखा आदि हैं। ठीक है, नागरी प्रचारिणी सभा द्वारा प्रताप नारायण मिश्र ग्रंथावली नाम से इनकी समस्त रचनाओं का संकलन प्रकाशित है। तो भैया ये तो आपका था आज का जीवन परिचय, और आज का जीवन परिचय आपका होता है समाप्त। अगर कोई दिक्कत है तो हमने आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो आप जो है डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए, वहाँ पर भी आपको मोबाइल नंबर मिल जाएगा। कोई समस्या होती है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। एक बार कमेंट कर दीजिए, ज़ोरदार शेयर कर दीजिए, मैं आप सबकी कमेंट फिर पढ़ूंगा। चलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आज जुड़ने के लिए। मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ। और इसकी पीडीएफ पाने के लिए आपको कहाँ जाना पड़ेगा, हमारी डिस्क्रिप्शन में लिंक है और उस लिंक के माध्यम।